Hi guys, welcome to Be Banker. स्वागत है आपका आज की क्लास में, आज की वीडियो में। मैं हूं Priti mam और आज मैं लेकर के आ गई हूं आपके लिए एक और नई जबरदस्त वाली क्लास। क्या होने वाली है भाई आज की क्लास? तो आज की क्लास में अंग्रेजी बोलने के लिए 33 स्ट्रक्चर जानेंगे, 33 स्ट्रक्चर्स के बारे में पढ़ेंगे। ये 33 के 33 स्ट्रक्चर्स, यकीन मानिए आपको अगर कुछ भी नहीं आता तो इस क्लास के बाद ये स्ट्रक्चर अगर आपको याद रहेंगे, आप ध्यान से पढ़ेंगे तो बेसिक कम्युनिकेशन आपकी आज से, अभी से, इस क्लास के बाद से ही आप शुरू कर सकते हैं। तो ये 33 के 33 स्ट्रक्चर्स बेहद बेहद ज़रूरी हैं। मतलब एक तरीके से कह लीजिए वाक्यों को बनाने के लिए, बेसिक कम्युनिकेशन के लिए, जितने भी हमारे वाक्य होते हैं उनको बनाने के लिए और सही तरीके से कम्युनिकेट, बेसिक कम्युनिकेशन कर पाने के लिए बहुत बहुत ज़रूरी है। तो बिना देर किए चलिए शुरू करते हैं आज की क्लास। उसके पहले अगर चैनल पर नए हैं, पहली बार इस क्लास को देख रहे हैं, जल्दी से कर लीजिए चैनल को सब्सक्राइब। सब्सक्राइब करते वक्त बेल आइकन जरूर दबा लीजिएगा ताकि जब भी हमारी कोई नई क्लास आए आपको जरूर और जरूर पता लग जाए। आप सीधे सीधे हमसे जुड़ सकते हैं हमारी टेलीग्राम पर। टेलीग्राम ऐप पर जाकर के बस सर्च कीजिए बी बैंकर और आपको हम लोग मिल जाएंगे। वहां आप हमसे जुड़ सकते हैं हमारी फ्री कोर्सेज के बारे में जानने के लिए, हमारी पेड कोर्सेज के बारे में जानने के लिए, हमारी बुक्स, ई बुक्स और डेली अपडेट्स के बारे में जानने के लिए, साथ ही रोज क्लासेस को अपने फोन तक डायरेक्टली पाने के लिए। तो जाइए जल्दी से जुड़ जाइए टेलीग्राम के जरिए। चलिए शुरू करते हैं आज की क्लास। तो सबसे पहले स्ट्रक्चर के बारे में जान लेते हैं जो कि है ये आपकी आंखों के सामने, जैसा कि एक बहुत ही सिंपल सा, बहुत ही नॉर्मल सा वाक्य है, that is मैं जाता हूं। क्या वाक्य है? मैं जाता हूं। ठीक है, बहुत बेसिक सा वाक्य है। इसको अनुवाद करेंगे तो और भी अंग्रेजी में जब कन्वर्ट करेंगे तो ये और इजी हो जाता है, ये बन जाता है आई गो। लेकिन तो इसका जो स्ट्रक्चर है वो क्यों जानना जरूरी है भाई? तो हमेशा आपको इतने छोटे छोटे वाक्य थोड़ी बोलने पड़ेंगे, बड़े वाक्य भी तो बोलने पड़ेंगे। तो इसके लिए स्ट्रक्चर वहां पर काम आता है। स्ट्रक्चर है इसका subject plus V one, verb का पहला रूप। ठीक है, वर्ब के कितने रूप होते हैं? मूलतः हम लोग पांच रूप को लेकर के पढ़ते हैं, V one, V two, V three, V four, V five. ठीक है, तो इसके बारे में डिटेल में किसी और क्लास में डिस्कस करेंगे। फिलहाल आप ये जान लीजिए कि normally V one, V two, V three, V four आपको याद रखने हैं। तो वी वन वर्ब का पहला फॉर्म लगेगा इसमें और साथ में रहेगा अदर वर्ड्स अगर वाक्य में है तो। जैसे कि यहां पर अगर होता मैं स्कूल जाता हूं तो हो जाता आई गो टू स्कूल, और टू और स्कूल क्या हो जाता, अदर वर्ड्स की कैटेगरी में आ जाता। ठीक है, इसी को अदर वर्ड्स कहते हैं। यानी कि सब्जेक्ट और वर्ब को छोड़ करके उस वाक्य में जो भी आपको दिखे शब्द वो अदर वर्ड्स की कैटेगरी में आ जाएंगे और उसको डिनोट करता है ओ डब्ल्यू। तो थ्रू आउट द क्लास जहां पे भी मैं आपको बोलूं we one तो मतलब है वर्ब वन, we to मतलब वर्ब टू, we three यानी कि वर्ब थ्री, we four यानी कि वर्ब फोर और ओ डब्ल्यू मतलब अदर वर्ड्स। तो इसका ध्यान रखना बेहद जरूरी है। तो चलिए, मैं जाता हूं, इसका स्ट्रक्चर हो गया subject plus V one plus O W और ये बन गया आई गो।
इसको बनाने के लिए कुछ रूल्स हैं जो जानने बेहद जरूरी हैं, जैसे कि जब भी आपका सब्जेक्ट आई, यू, वी और दे हो तो हमेशा we one यानी कि वर्ब वन का इस्तेमाल होगा, और सब्जेक्ट अगर आपका ही, she, it या कोई भी नाम है तो वर्ब के साथ एस या ई एस लग जाएगा, एस या ई एस। जैसे गो है यहाँ पर तो गोज हो जाएगा, ई एस लग जाएगा, ठीक है। इसको ध्यान रखना है रूल को। चलिए बढ़ते हैं आगे, अगले दूसरे वाक्य की ओर चलते हैं और ये वाक्य को देख लेते हैं, इसका क्या वाक्य है, क्या स्ट्रक्चर है। तो भाई वाक्य आपकी आंखों के सामने, क्या मैं जाता हूँ, इंटरोगेटिव वाक्य है ये, यानी कि सवाल पूछने में लिए, पूछने के लिए इस्तेमाल होता है। क्या मैं जाता हूं, क्या हो जाएगा स्ट्रक्चर, डू या does plus subject plus V one plus O W. क्या हो जाएगा, do plus do या does plus subject plus V one plus other words, ठीक है। क्या बन गया, do I गो। अच्छा, डू किस में लगेगा, डज किस में लगेगा, तो जब भी आई, you, we, दे का इस्तेमाल करेंगे तो डू लगेगा, ही, she, it और नेम का इस्तेमाल करेंगे तो डज लग जाएगा। याद रहेगी बात, इसको याद रखना बेहद जरूरी है। तो क्या मैं जाता हूं बन गया do I go, do I go. बढ़ते हैं आगे तीसरे नंबर वाक्य की ओर और उसके स्ट्रक्चर की ओर। मैं नहीं जाता हूं, मैं नहीं जाता हूं, क्या है हो गया, सब्जेक्ट प्लस या तो डू या तो डज, साथ में लगेगा नॉट, यानी कि डू रहेगा तो भी नॉट लगेगा, डज रहेगा तो भी नॉट लगेगा, डू रहेगा तो do not, does रहेगा तो डज not, और साथ में we one यानी कि वर्ब का तीसरा, वर्ब का we one यानी कि वर्ब का पहला फॉर्म, याद रखेंगे तीसरा वाक्य है लेकिन वर्ब का फॉर्म जो है वो पहला लगेगा। क्या बन गया, I do not go, I do not go, मैं नहीं जाता हूं, I do not go. Rule क्या होगा समझ लीजिए, आई, you, we और दे रहेगा तो डू लगेगा, ही, she, it या कोई भी नाम रहेगा तो डज लगेगा। बहुत ही बेसिक सा रूल है, ये रूल आपको ऐसे एनी वे भी बहुत काम आने वाला है, तो याद रखना बेहद जरूरी है। चलिए बढ़ते हैं फोर्थ नंबर वाक्य की ओर, जो कि है आपके सामने, मैंने खाया। क्या है वाक्य भाई, मैंने खाया। स्ट्रक्चर क्या है, subject plus we to, verb का सेकंड फॉर्म और other words V two, subject plus V two plus other words क्या बन गया, आई एट। ईट का second form ate, eat ate eaten eating होता है ना, तो आई एट, मैंने खाया, आई एट। रूल जान लीजिए इसका क्या होगा, आई you we दे रहेगा तो we to लगेगा, यानी कि वर्ब का दूसरा फॉर्म लगेगा, ही she it name भी रहेगा तो भी we to ही लगेगा, वर्ब का दूसरा फॉर्म ही लगेगा। बढ़ते हैं आगे पांचवें नंबर स्ट्रक्चर की ओर, यानी कि पांचवें नंबर वाक्य और उसके स्ट्रक्चर को जान लेते हैं।
आपके सामने है। इंटरोगेटिव है, क्या मैंने खाया, क्या मैंने खाया, क्वेश्चन मार्क, क्या मैंने खाया। Did plus subject plus verb one plus other words. Did रहेगा, सब्जेक्ट रहेगा, वर्ब वन we का we one मतलब पहला फॉर्म और अदर वर्ड्स रहेगा। क्या बन गया? Did I eat, did I eat, क्या बन गया भाई? Did I eat. बढ़ते हैं आगे छठे नंबर वाक्य की ओर। मैंने नहीं खाया, मैंने नहीं खाया, क्या हो गया structure? Subject plus did plus not plus verb one plus other words. Subject plus did plus not plus V one plus other words. क्या बन गया? I did not eat, I did not eat. Rule क्या हो जाएगा भाई? रूल आपके सामने है, आई you we दे रहेगा तो डिड लगेगा, ही she it name रहेगा तो भी डिड लगेगा, मतलब सारे सब्जेक्ट्स के साथ क्या लगेगा? डिड लग जाएगा। बढ़ते हैं आगे सेवेंथ नंबर हम लोग स्ट्रक्चर की ओर या वाक्य की ओर जो कह लीजिए, मैं खाऊंगा, क्या है? मैं खाऊंगा, क्या हो गया structure? Subject plus will plus V one verb का पहला फॉर्म और other words O W, I will eat, I will eat. आठवां नंबर स्ट्रक्चर देख लेते हैं, क्या मैं खाऊंगा? Will I eat. Structure क्या हो जाएगा? विल पहले आ जाएगा, फिर हो जाएगा सब्जेक्ट प्लस वर्ब का पहला रूप और अदर वर्ड्स। क्या हो जाएगा? Will plus subject plus V one plus other words. Ninth number वाक्य और स्ट्रक्चर जान लेते हैं अब। मैं नहीं खाऊंगा, मैं नहीं खाऊंगा, नेगेटिव वाक्य आ गया हमारे पास। स्ट्रक्चर बन गया सब्जेक्ट प्लस विल और उसके साथ लग गया नॉट क्योंकि नेगेटिव वाक्य है, और we one verb का पहला रूप साथ में क्या बन गया? I will not eat, मैं नहीं खाऊंगा, I will not eat. Rule जान लेते हैं इन सब के लिए, that is I you we they, इन सब के साथ विल का इस्तेमाल होगा, ही she it names इसके साथ भी विल का इस्तेमाल हो जाएगा आराम से, तो टेंशन वाली कोई बात नहीं है। आप चाहे आई you we they subject में हो या चाहे he she it name subject में हो, आप विल का इस्तेमाल कर सकते हैं। उसके नीचे आपको एक और एक्स्ट्रा इंफॉर्मेशन लिखी हुई दिख रही होगी, shall is no more in use, मतलब है इसका शैल का व्यवहारिक तौर पर spoken english में इस्तेमाल नहीं होता है। मैं बहुत बार आपको बता चुकी हूँ, फिर से बता रही हूँ, शैल का यूजेज जो है अब स्पोकन में नहीं किया जाता है, तो उसको एक्स्ट्रा लोड बढ़ाने की आपको ज़रूरत है नहीं। आप आराम से विल का इस्तेमाल करिए और मस्त अंग्रेजी बोलिए, ठीक है। बढ़ते हैं टेंथ नंबर वाक्य और उसके स्ट्रक्चर की ओर है, मैं जा रहा हूं। क्या वाक्य है भाई हमारे पास? मैं जा रहा हूं, क्या हो जाएगा स्ट्रक्चर?
सब्जेक्ट प्लस या तो इज या तो एम या तो आर, तीनों में से कोई एक दिखेगा और कौन दिखेगा ये डिपेंड करेगा पूरी तरीके से सब्जेक्ट के ऊपर। अब किसके साथ क्या लगेगा वो आगे बताऊंगी। उसके साथ लग जाएगा we four यानी कि वर्ब का चौथा रूप जो कि होता है I N G लगा हुआ और रहेगा अदर वर्ड्स ओ डब्ल्यू। तो I am going, मैं जा रहा हूं, I am going, मैं जा रहा हूं, I am going. अब जान लीजिए कि जब आई रहेगा तो एम लगाएंगे, you we दे रहेगा तो ही आर लगेगा, ही she it या कोई भी नाम अगर सब्जेक्ट की जगह पर हो तो वहां पर इज लगेगा। इस बात का पूरी तरीके से आपको ख्याल रखना होगा। चलिए बढ़ते हैं आगे इलेवन नंबर वाक्य और उसके स्ट्रक्चर की ओर। तो क्या मैं जा रहा हूं, क्या मैं जा रहा हूं, क्वेश्चन मार्क। क्या हो जाएगा स्ट्रक्चर? एम नहीं तो इज नहीं तो are plus subject plus V four plus other words, ये स्ट्रक्चर होगा। एम किसके साथ लगेगा, इज किसके साथ लगेगा, आर किसके साथ लगेगा, जस्ट अभी मैंने आपको कराया। और उसके बाद ये डिपेंड करेगा कि सब्जेक्ट क्या है, इसके ऊपर डिपेंड करेगा। और साथ में we four I N G वाला जो शब्द होता है वो लगेगा, प्लस अदर वर्ड्स हो जाएगा, बन जाएगा am I going, am I going, क्या मैं जा रहा हूं, एम आई गोइंग। बढ़ते हैं आगे बारहवें नंबर वाक्य की ओर और उसके स्ट्रक्चर की ओर। मैं नहीं जा रहा हूं, ये हो गया नेगेटिव में, मैं नहीं जा रहा हूं। क्या हो जाएगा स्ट्रक्चर? सब्जेक्ट प्लस या तो इज या तो एम या तो आर, तीनों ही के साथ नॉट लग जाएगा, जैसे am not, is not, are not. साथ में लगेगा we four verb का चौथा रूप और अदर वर्ड्स, जैसे I am not going, मैं नहीं जा रहा हूं, I am not going. Rule क्या हो जाएगा? आई के साथ लग जाएगा एम, you we दे के साथ रह जाएगा आर और ही she it या किसी भी नाम के साथ रह जाएगा is. क्लियर हो गई यहां तक बात। बढ़ते हैं आगे थर्टीन नंबर वाक्य और उसके स्ट्रक्चर की ओर। मैं जा रहा था, वाक्य क्या है हमारे पास? मैं जा रहा था। स्ट्रक्चर क्या हो गया? सब्जेक्ट प्लस या तो वॉज लगेगा या तो वर लगेगा। ये किसके ऊपर डिपेंड करेगा भाई? ये डिपेंड करेगा कि सब्जेक्ट क्या है, उसके हिसाब से डिसाइड करेंगे कि वॉज लगना है कि वर लगना है। उसके साथ we four यानी कि वर्ब का चौथा रूप और अदर वर्ड्स क्या बन गया? I was going, मैं जा रहा था, I was going. चलिए अब जानते हैं कि वॉज किसके साथ लगेगा और वर किसके साथ लगेगा। तो जब भी आपकी, आपके सब्जेक्ट की जगह पर रहे you we दे तो याद रखिए वर का इस्तेमाल होगा। बिल्कुल आप एकदम, बिल्कुल बिना दिमाग लगाए हुए जब भी आपको सब्जेक्ट में you we दे दिखे तो वर का इस्तेमाल करें और आई ही she it या कोई भी नाम दिखे तो वॉज का इस्तेमाल करें। यहां तक बात साफ हो गई। चलिए बढ़ते हैं आगे फोर्टीन्थ नंबर वाक्य और उसके स्ट्रक्चर की ओर। वाक्य है क्या मैं जा रहा था, क्वेश्चन मार्क, इंटरोगेटिव वाक्य, क्या मैं जा रहा था।
स्ट्रक्चर हो जाएगा was plus subject plus V four plus other other words या फिर were plus subject plus V four plus other words. अब ये किसके ऊपर डिपेंड करेगा कि वॉज लगेगा कि वर लगेगा? बस अभी अभी तो कराया। जी हाँ, उसी के ऊपर डिपेंड करेगा कि सब्जेक्ट क्या है, उसके ऊपर डिपेंड करेगा कि वॉज लगेगा या वर लगेगा। चाहे तो वॉज लगे चाहे तो वर लगे, स्ट्रक्चर सेम रहेगा, सब्जेक्ट के साथ V four plus other words. क्या बन गया? वॉज आई गोइंग, क्या मैं जा रहा था? वॉज आई गोइंग, अब वॉज है तो आई है तो वॉज लग गया, सिंपल सी बात है। फिफ्टींथ नंबर वाक्य और उसके स्ट्रक्चर की ओर बढ़ते हुए हम लोग देखते हैं क्या है अगला वाक्य। अगला वाक्य है मैं नहीं जा रहा था। दैट्स अ नेगेटिव वाक्य, नहीं जा रहा था तो क्या हो गया? सब्जेक्ट प्लस या तो वॉज या तो वर, अगेन से सेम रूल रह जाएगा, साथ में नॉट लग जाएगा। वॉज है तो वॉज नॉट, वर है तो were not, plus V four plus other words. वाक्य क्या बन गया भाई? बड़ा आसान सा सिंपल सा, I was not going. I was, मैं नहीं जा रहा था, आई वॉज नॉट गोइंग। चलिए रूल का एक बार क्विक रिवीजन कर लेते हैं। जब भी सब्जेक्ट में यू वी दे दिखे वर लगा दीजिए, आई ही she it और कोई भी नाम दिखे वॉज लगा दीजिए। बढ़ते हैं आगे सिक्सटींथ नंबर वाक्य और उसके स्ट्रक्चर की ओर। मैं खा रहा हूंगा, वाक्य क्या है? मैं खा रहा हूंगा, क्या बन गया structure? Subject plus will be, ध्यान रखिएगा विल बी लगेगा, प्लस वी फोर वर्ब का चौथा रूप यानी कि आईएनजी वाला, और अदर वर्ड्स क्या बन गया? आई विल बी ईटिंग, मैं खा रहा हूंगा, I will be eating. Rule समझ लीजिए, आई यू वी दे के साथ विल बी लगेगा, ही she it और किसी भी नाम के साथ भी विल बी ही लगेगा। यानी कि इन शॉर्ट आप इसको समझ सकते हैं कि सारे के सारे सब्जेक्ट्स के साथ विल बी आराम से चलेगा। समझ आ गई बात? सेवनटीन्थ नंबर वाक्य की ओर बढ़ते हैं। क्या मैं खा रहा हूंगा? क्वेश्चन मार्क, इंटरोगेटिव वाक्य। क्या मैं खा रहा हूंगा? Will plus subject plus be plus V four plus other words. यहां पर क्या हुआ कि विल बी तो आप ध्यान से अगर देखेंगे यहां पे भी है, लेकिन विल और बी के जगह बीच में जगह बना ली है सब्जेक्ट ने हमारे, है ना? तो ये बन गया क्वेश्चन मार्क यानी कि इंटरोगेटिव वाला structure, will plus subject plus be plus V four plus other words. वाक्य क्या बन गया? विल आई बी ईटिंग, क्या मैं खा रहा हूंगा? विल आई बी ईटिंग, क्या मैं खा रहा हूंगा? विल आई बी ईटिंग. बढ़ते हैं आगे एटीन्थ नंबर वाक्य की ओर, और ये वाक्य है नेगेटिव, मैं नहीं खा रहा हूंगा, मैं नहीं खा रहा हूंगा। स्ट्रक्चर क्या हो जाएगा? Subject plus will not be plus V four plus other words. ध्यान दीजिएगा यहां पर विल और बी के बीच में किसने जगह बना ली? नॉट ने जगह बना ली, और वाक्य हमारा क्या बन गया? I will not be eating, मैं नहीं खा रहा हूंगा, I will not be eating. Clear हो गई बात? बढ़ते हैं आगे नाइनटीन्थ नंबर वाक्य की ओर, और ये वाक्य है मैं खा चुका हूं। वाक्य क्या है? मैं खा चुका हूं। स्ट्रक्चर क्या है? सब्जेक्ट प्लस या तो हैव या तो हैज। अब हैव किसके साथ लगेगा और हैज किसके साथ लगेगा ये मैं आगे बताऊंगी, समझ लीजिए। Subject plus have plus V three plus other words, दूसरा subject plus has plus V three plus other words. ये एक ही स्ट्रक्चर में दो स्ट्रक्चर आपको मिल जाएंगे। I have eaten वाक्य बन गया, मैं खा चुका हूं, I have eaten. समझ लीजिए हैव किसके साथ लगेगा, हैज किसके साथ लगेगा। जब भी आपको आई you we दे दिखे हैव लगेगा, सीधी सी बात है, बिना दिमाग लगाए हुए आप इस रूल को याद रखिए। ही she it और कोई भी नाम दिखे हैज लगेगा। साफ? चलिए ट्वेंटी नंबर वाक्य की ओर, क्या मैं खा चुका हूं? Have I eaten, क्या मैं खा चुका हूं? Have I eaten. Structure क्या है? Have plus subject plus V three plus other words, या फिर has plus subject plus V three plus other words. Have कब लगेगा, हैज कब लगेगा, जस्ट अभी अभी आपको बताया, तो जो वो रूल है वो यहाँ पर भी वही काम करेगा। चलिए बढ़ते हैं आगे ट्वेंटी वन नंबर वाले वाक्य में, जो कि है नेगेटिव, मैंने नहीं खाया है। क्या वाक्य है? मैंने नहीं खाया है। स्ट्रक्चर जान लीजिए, सब्जेक्ट प्लस या तो हैव या तो हैज, दोनों ही रहेगा तो भी नॉट लगेगा ही, जैसे हैज not, have not. साथ में रहेगा we three verb का तीसरा रूप और अदर वर्ड्स अगर वाक्य में हुआ तो। I have not eaten, मैंने नहीं खाया है, I have not eaten. Quick revision rule की एक और बार, आई you we दे के साथ हैव, ही she it और किसी भी नाम के साथ हैज। बढ़ते हैं आगे 22 नंबर वाले वाक्य में, और ये वाक्य है हमारे पास, मैं खा चुका था। क्या वाक्य है? मैं खा चुका था। स्ट्रक्चर इसका है subject plus had plus V three plus other words. I had eaten, क्या बन गया? I had eaten. Rule समझ लीजिए, रूल यहां पर सबसे अच्छा काम करेगा, that is I you we they रहे तो भी हैड लगा देंगे, ही she it और नेम रहे तो भी हैड लगा देंगे। हैड की दोस्ती सबके साथ है तो हैड जो है सबके साथ जाएगा, ठीक है। 23 नंबर वाक्य, क्या मैं खा चुका था?
क्या मैं खा चुका था? क्वेश्चन मार्क इंटरोगेटिव वाक्य है ये, बन गया had plus subject plus V three plus other words. Had plus subject plus V three plus other words. Had I eaten, क्या मैं खा चुका था? Had I eaten. बढ़ते हैं आगे 24 नंबर वाले वाक्य और उसके स्ट्रक्चर को जान लेते हैं, जो कि है मैंने नहीं खाया था। नेगेटिव वाक्य बन गया, बन गया इसका structure subject plus had plus not. किसने जगह बनाई? नेगेटिव है तो नॉट ने जगह बनाई। Plus V three plus other words, subject plus had plus not plus V three plus other words बन गया I had not eaten, मैंने नहीं खाया था। I had not eaten. Clear हो गई यहाँ तक बात। बढ़ते हैं आगे 25 नंबर वाले वाक्य की ओर, जो कि है मैं खा चुका हूंगा। क्या वाक्य है भाई? मैं खा चुका हूंगा। सब्जेक्ट प्लस विल हैव लगेगा यहां पर और V three plus other words बन गया I will have eaten. मैं खा चुका हूंगा, I will have eaten. क्या है rule? I you we they के साथ विल हैव लग जाएगा, ही she it और किसी भी नाम के साथ भी विल हैव लग जाएगा। विल हैव की दोस्ती सबके साथ है, ठीक है। चलिए 26 नंबर वाले वाक्य पर आते हैं। वाक्य है क्या मैं खा चुका हूंगा? सवाल पूछ रहे हैं, इंटरोगेटिव वाक्य है, क्या मैं खा चुका हूंगा? Will plus subject plus have plus V three plus other words. Will I have eaten? Will I have eaten? 27 number वाले वाक्य पर आते हैं, जो कि है नेगेटिव, मैंने नहीं खाया होगा। मैंने नहीं खाया होगा तो वाक्य में कौन जगह बनाएगा? नॉट. सब्जेक्ट प्लस विल और हैव के बीच में जगह बना ली नॉट ने, बन गया will not have plus V three plus other words. I will not have eaten. I will not have eaten. 28 number वाक्य की ओर बढ़ते हैं। क्या है वाक्य? मैं खाता आ रहा हूं। सब्जेक्ट प्लस या तो हैव बीन लगेगा या तो हैज बीन लगेगा। हैव बीन किसके साथ लगेगा, हैज बीन किसके साथ लगेगा, आगे बताऊंगी। उसके साथ लग जाएगा V four plus other words. I have been eating. क्या बन गया वाक्य? मैं खाता आ रहा हूं, आई हैव बीन ईटिंग। समझ लीजिए अब हैव बीन किसके साथ लगेगा और हैज बीन किसके साथ लगेगा। आई you we दे के साथ हैव बीन लगेगा, ही she it और किसी भी नाम के साथ हैज बीन लगेगा। आगे है उनतीसवां नंबर वाक्य, जो कि है क्वेश्चन वाला, क्या मैं खाता रहा हूं? वाक्य क्या बना हमारा? क्या मैं खाता रहा हूं? Have plus subject plus been plus V four plus other words, ये एक स्ट्रक्चर। दूसरा has plus subject plus been plus V four plus other words. अब हैव किस कहां पे लगेगा, हैज कहां पर लगेगा, अभी हमने जस्ट इसका हमने अभी इसकी पढ़ाई की है ना। हैव आई बीन ईटिंग, क्या मैं खाता रहा हूं? हैव आई बीन ईटिंग। बढ़ते हैं आगे थर्टी नंबर वाक्य की ओर और ये बन गया नेगेटिव, मैं नहीं खाता रहा हूं, मैं नहीं खाता रहा हूं। सब्जेक्ट प्लस या तो हैव या तो हैज, दोनों ही के साथ लग जाएगा नॉट बीन, यानी कि हैव नॉट बीन या has not been plus V four plus other words. क्या बन गया? I have not been eating, I have not been eating. अब हैव नॉट बीन कब लगेगा और हैज नॉट बीन कब लगेगा, ये डिपेंड करता है कंप्लीटली सब्जेक्ट क्या है और सब्जेक्ट क्या होगा, किसके साथ क्या लगेगा, हमने अभी अभी उसकी पढ़ाई की, राइट। चलिए बढ़ते हैं आगे थर्टी वन नंबर वाले वाक्य की ओर, जो कि है मैं खाता आ रहा था, मैं खाता आ रहा था। क्या हो गया? Subject plus had been plus V four plus other words. I had been eating. क्या बन गया? I had been eating. अब हैड बीन कहाँ इस्तेमाल होगा? तो भाई हैड बीन की दोस्ती सबके साथ है, वो I, you, we, they, he, she, it या किसी भी नाम के साथ आराम से इस्तेमाल हो जाएगा। क्लियर? थर्टी टू नंबर वाले वाक्य की ओर बढ़ते हुए, क्या मैं खाता रहा था, सवाल पूछ रहे हैं, इंटरोगेटिव वाक्य बन गया ये। क्या मैं खाता रहा था? Had I been eating. Structure क्या बन गया देख लीजिए, had plus subject plus been plus V four plus other words, ये हो गया इसका स्ट्रक्चर। आगे है थर्टी थ्री नंबर वाक्य और अब तक आपको पता चल गया होगा कि ये होने वाला है नेगेटिव वाक्य। जी हाँ, मैं नहीं खाता रहा था, मैं नहीं खाता रहा था। सब्जेक्ट प्लस, अब जब नहीं है तो नॉट की एंट्री तो होनी तय है, subject plus had not been plus V four plus other words. क्या बन गया वाक्य? I had not been eating, मैं नहीं खाता रहा था। I had not been eating. ये थे आपके थर्टी थ्री स्ट्रक्चर्स और उनकर उनके ऊपर बेस्ड वाक्य, उनके ऊपर बेस्ड रूल्स जो कि आपको बेहद बेहद जरूरी तरीके से याद रखने हैं अगर आप बेसिक कम्युनिकेशन आज अभी इसी वक्त से शुरू करना चाहते हैं। जी हाँ, ये इन स्ट्रक्चर्स की हेल्प से आप वाक्य बना सकते हैं, आप कम्युनिकेट कर सकते हैं। तो डेफिनेटली ये तैंतीस के तैंतीस स्ट्रक्चर आपको जरूर जरूर और जरूर आपको याद रहने चाहिए। क्लियर हो गई बात? सो यस गाइज, ये थी आज की क्लास। उम्मीद है क्लास आपको बहुत पसंद आई होगी। क्लास पसंद आई है तो क्लास को लाइक करिए, शेयर करिए, कमेंट करके मुझे बताइए क्लास कैसी लगी। एक सच बात बताऊं, इसकी नोट्स बनाकर रखिए, बहुत मदद होगी। और डिफरेंट डिफरेंट सब्जेक्ट्स और डिफरेंट डिफरेंट वर्ब को लेकर के प्रैक्टिस करने की कोशिश करिए तो आपको बहुत बेनिफिट होगा। यकीन मानिए, जितना बताती हूँ उतना करते जाइए, फिर देखिए कैसे चेंजेस आते हैं, आपको पता भी नहीं चलेगा और आप में बेहतरीन बदलाव आएंगे in terms of speaking English. Right, you heard me right. So that's it for today. ये आज की क्लास थी। आप बिल्कुल चैनल को नहीं किया है सब्सक्राइब तो जल्दी से कर लीजिए, और टेलीग्राम पर नहीं जुड़े हैं तो जाइए जल्दी से टेलीग्राम पर जुड़िए, ताकि जो कि हमारी फ्री कोर्सेज आती हैं वो उसके बारे में आपको पता चले। उन्हीं फ्री कोर्सेज में से एक है ये बेसिक प्लस spoken english, जिसकी फ्री कोर्स अवेलेबल है, ई बुक भी अवेलेबल है। और ये मिनी spoken english course है, इसकी भी फ्री कोर्स अवेलेबल है, इसकी भी ई बुक अवेलेबल है। तो ये दोनों चीज़ें आपको ताकि पता चल जाए, आप टेलीग्राम पर पूछ सकते हैं ये तीनों किताबें कब आ रही हैं, कैसे आ रही हैं, कब अवेलेबल होंगी, इसकी जानकारी आपको वहाँ मिल जाएगी। प्रीमियम हमारी spoken english की कोर्स के बारे में जानना चाहें अगर तो टेलीग्राम पर जुड़िए। बेसिक इंग्लिश ग्रामर करना चाहते हैं, बच्चों को ग्रामर कराना चाहते हैं, या स्कूल जाने वाले बच्चे हैं, कॉम्बिनेशन वाली कोर्स करना चाहते हैं, यानी कि राइटिंग भी, राइटिंग सेक्शन भी, जिसमें ऐसे writing, debate writing, letter writing, मतलब पूरी राइटिंग के सिलेबस कवर कराई जाती है, साथ ही बेसिक ग्रामर भी कराया जाता है, तो इसके लिए भी जानकारी टेलीग्राम पर मिल जाएगी आपको। किसी भी ऐसे कॉम्पिटिटिव एग्जाम की अगर तैयारी कर रहे हो जिसमें अंग्रेजी पूछी जाती है तो पूरी की पूरी सिलेबस आपकी लेटेस्ट पैटर्न के क्वेश्चंस आपके कराए जाते हैं, तो इसकी जानकारी भी आपको टेलीग्राम पर मिल जाएगी। जानकारी मिलने में फिर भी बारह से अड़तालीस घंटों का वक्त लग जाता है, तो कृपया प्रतीक्षा करें, हमारी टीम को इतना टाइम लग जाता है आपको रिप्लाई करने में, तो डेफिनेटली। लेकिन अगर आपने मैसेज कर दिया है तो निश्चिंत हो जाइए, आपको रिप्लाई जरूर मिल जाएगा। ठीक है। So yes guys, that's it for today. Thank you so much for watching. Be with be banker, empowering lives through knowledge. Thank you so much for watching. Stay tuned to.